They'll be calling me royalty.
Dororo के episode
Hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Apotheosis सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। अगर आपने प्रीवियस चैप्टर्स की एक्सप्लेनेशन नहीं देखी है तो आप देख सकते हो, प्लेलिस्ट में अवेलेबल है ascension to Godhood नाम से, और प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, तो आप डायरेक्ट वहां पे क्लिक करके भी देख सकते हो। और हाँ, हमारे सेकंड चैनल को चेकआउट करना मत भूलना। तो जैसे कि हमने प्रीवियस चैप्टर में देखा था, लूजंग अपने रूइन से शॉपकीपर और जोंगरुई दोनों को हैरान कर देता है। जोंगरुई दौड़ के निंग के पास जाता है और उसे बोलता है कि लूजंग बड़ा कमाल का है। तो निंग बोलती है कि क्या तुम बकवास कर रहे हो मेरे सामने और झूठ बोल रहे हो। तो चैप्टर नंबर 77 की स्टार्टिंग होती है। जोंगरुई बोल रहा था नहीं मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। तो निंग उसकी साइड आइस का अटैक करती है, वो डोज कर लेता है। निंग बोलती है कि तुम ऐसे कुछ भी बोल रहे हो मेरे सामने ताकि तुम छिपाना चाहते हो कि तुम ये मिशन को नहीं कर पाए हो। तो जोंगरुई बोलता है नहीं मैं कुछ भी नहीं खुद से बना रहा हूँ, ये सच है जो मैंने अभी बोला है। अगर तुम्हें विश्वास नहीं होता तो इसके काम को देखो जो उसने बनाया है। फिर वो लूजंग के रुइन को उसके पास देता है निंग के हाथ में, और निंग भी उसके असर से हैरान हो जाती है जो कि रुइन कर रहा होता है। निंग बोल रही होती क्या ये सच्ची इसने बनाया है? तो जोंगरुई बोलता है हाँ, मैं ये भी सोचता हूँ कि ये कुछ ज्यादा अच्छा कर पाएगा सेक्ट के प्रोटेक्टिंग एरे को बनाने के लिए, ये अच्छा नहीं है इसको डिस्करेज करना इस टाइम पे। अभी निंग उसकी तरफ बड़े ध्यान से देख रही होती है रुइन की तरफ, और बोलती है ठीक है मैं समझ गई हूँ, अब तुम जा सकते हो। निंग सोच रही होती है कि चलो मैं अभी के लिए इस बच्चे को अकेला छोड़ती हूँ, देखती हूँ मैं ये क्या कर सकता है। फिर हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है। लूजंग सोच रहा होता है कि ये बड़ा ज्यादा अच्छा होता है जब तुम फ्रीली कल्टीवेट कर सकते हो बिना किसी टेंशन के। मैं अभी भी कोई भी मैच नहीं हूँ पीपल्स का जो कि मेरे से हायर रेलम में है, और जो मेरे से नीचे वाले लेवल के हैं वो मेरे से छिप रहे हैं। और डाई ने भी एक खतरनाक ट्रायल रोक दी है जिसमें मेरे को सुबह अरेना में जाके उन सभी से फाइट करनी पड़ती थी। लूजंग वो सोचता है कि हाँ ड्रैगन ने बोला था कि एक 4 स्टार गॉड लाइन है जिसका नाम होता है साउल ब्रेथ, वो cultivation की यूजर की एफिशिएंसी को डबल कर सकता है। मैं उन मटेरियल्स को भी बाय करता हूँ और देखता हूँ कि मैं उन्हें ड्रॉ कर सकता हूँ कि नहीं। मिस्टर शांग ने बोला था पिछले दिन कि जो मटेरियल है 4 स्टार गॉड लाइन्स के लिए वो कम ही मिलते हैं सप्लाई में, और उसने मुझे ये भी बोला था कि अगर तुम खरीदना चाहते हो उसे तो वर्ल्ड कमर्शियल अलायंस में जाओ। फिर लूजंग विंड का इस्तेमाल करता है और उड़ने लग पड़ता है। वो बोल रहा होता है ये बड़ा ज्यादा ग्रेट है, मैं इस विंड को यूज कर सकता हूँ फ्लाई करने के लिए, और अपने रुइन की हेल्प के साथ और अपनी गॉड लाइन की हेल्प के साथ जो कि 1 स्टार गॉड लाइन थी विंड फैदर, जो मैंने रिसेंटली ड्रॉ की थी। लूजंग उड़ के पहुंच जाता है वर्ल्ड कमर्शियल अलायंस में। वहां पे वो आगे बढ़ते तो वहां पे उसे गार्ड्स रोकते हैं और बोलते हैं कि रुक जाओ, ये ब्रांच है वर्ल्ड कमर्शियल अलायंस की, जो भी मेंबर नहीं है अलायंस के वो एंटर नहीं कर सकते हैं, और तुम तो एक बच्चे हो स्काई रेलम के, तुम कहाँ ऐसे एंटर करते जा रहे हो, और यहाँ से चल पड़ो वरना तुम्हारे साथ अच्छा नहीं होगा। लूजंग फिर इनविटेशन लेटर को दिखाता है और बोलता है कि ये है invitation letter world commercial alliance का, अब तुम्हें दिखाई दिया। तो वहां से एक इंसान बाहर आ रहा होता है, लूजंग भी देख रहा होता है इसके। वो बोलता है हंसते हुए कि लूजंग तुम्हारा बड़ा ज्यादा शुक्रिया आने के लिए, मुझे माफ कर दो कि मैं तुम्हारा इंतजार नहीं कर रहा था दरवाजे के ऊपर। वेल वो वर्ल्ड कमर्शियल अलायंस का हेड ऑफ the branch होता है क्लाउड टेम्पल में, जिसका नाम होता है मोली झांग। जो गार्ड्स होते हैं वो सोच रहे होते हैं कि ये कौन है जिसके लिए हेड खुद आया हुआ है गेट के ऊपर उसे बुलाने के लिए। लूजंग बोलता है कि तुम कौन हो? तो वो बोलता है कि मैं मोली जोंग हूँ, प्लीज अंदर आ जाओ यंग हीरो, चलो थोड़ी सी चाय पीते हैं और अच्छी बात करते हैं। जो गार्ड्स होते हैं वो बोल रहे होते हैं कि इस बच्चे को तो ये भी नहीं पता कि head of the branch of world commercial alliance से बात कर रहा है जो कि क्लाउड सी सिटी में है। तो एक गार्ड बोल रहा होता है कि इसको इतनी अच्छी तरह से हेड ट्रीट कर रहा है। तो दूसरा गार्ड बोलता है कि हमारे साथ बहुत बुरा होता अगर हेड को पता लगता कि हमने इसे कैसे ट्रीट किया है। तो लूजंग बैठ जाता है मोलीजांग के साथ एक टेबल पे। मोलीजांग बोल रहा होता है कि क्या तुम क्या खरीदना चाहते हो, सेल करना चाहते हो? लूजंग बोलता है मेरे पास रूइंस है सेल करने के लिए, पर मैं अभी यहाँ पे मटेरियल्स और इन्फॉर्मेशन को बाय करने के लिए आया हूँ। तो मोलीजांग बोलता है कि हमारी ब्रांच ने तुम्हारे लिए एक स्पेशल नेम प्लेट बना के रखी है सिर्फ तुम्हारे लिए यंग हीरो। तो हमें एक गोल्डन प्लेट जैसे दिखाई देती है जिसके ऊपर लूजंग का नाम होता है। वो बोलता है कि इसकी वजह से तुम्हें 20% डिस्काउंट मिलेगा जो भी तुम बाय करोगे हमारे ब्रांचेस से, और हम तुम्हें बड़ा ज्यादा पैसा देंगे तुम्हारे रूइंस के लिए जो तुम हमें बेचोगे, जितना मार्केट प्राइस है उससे भी ज्यादा। लूजंग सोच रहा होता है हंसते हुए कि वर्ल्ड कमर्शियल अलायंस में तो चीजें बड़ा ज्यादा अच्छी तरह से चल रही हैं, ये बड़ा ज्यादा अच्छे इंसान है। तो लूजंग रूइंस को दे देता है उसे और बोलता है कि ये रूइंस है जो मैंने बनाए हैं, ये ऐसे तो 1 स्टार रूइंस ही हैं, पर ये 2 स्टार की तरह काम करते हैं अगर इनको एक्टिवेट किया जाता है तो। मोलीजंग बोलता है कि सच में बड़ा ज्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है और ये कितनी ज्यादा क्रिएटिव लाइन्स है। वो उसे एक्टिवेट करता है एक रूइन को और सोच रहा होता है कि इसके इफेक्ट तो बड़े ज्यादा अच्छे हैं, मुझे तो ऐसे भी लग रहा है कि ये बड़े ज्यादा अच्छे प्राइस में बिकेगा। फिर वो बोलता है कि लुओ तुम क्या बाय करना चाहते हो वैसे? तो लूजंग बोलता है कि मुझे 2 bottle of sky doom spirit liquid चाहिए, 5000 year old purple thunder bamboo चाहिए और 1000 ईयर डीको जिनसिंग। और फिर लूजंग रुक जाता है because जो हेड होता है मोलीजोंग वो बोल रहा होता है कि क्या लूजंग उसकी तरफ देख रहा होता है। मोलीजोंग बोल रहा होता है कि मुझे डर है कि मैं तुम्हारी इसमें हेल्प नहीं कर सकता हूँ, ये ऐसा नहीं है कि मैं तुम्हारी हेल्प नहीं करना चाहता हूँ, पर ये जो तुमने चीजें बोली ये बड़ी ज्यादा रेयर है और प्रीशियस है। ऐसे 10 ईयर्स की भी हम सर्चिंग करेंगे तो भी मैं गारंटी नहीं कर सकता कि हमें ये चीजें मिलेंगी। अगर मुझे इनकी इन्फॉर्मेशन मिलेगी तो मैं तुम्हें पक्का ही बता दूंगा। तो लूजंग बोलता है आपका बहुत ज्यादा शुक्रिया। फिर वो बोलता है कि मेरे पास पर्पल thunder बैम्बू की इन्फॉर्मेशन है जो कि मेरे को अभी रिसेंट रिपोर्ट से मिली है और मेरे पास उसका मैप भी है। लूजंग बोलता है तुम कितना चाहते हो उसके लिए? तो मोलीजोंग बोलता है कि इतना भी ज्यादा सीक्रेट नहीं है और ये इतना भी ज्यादा क्या बोलते हैं वर्थ नहीं है कि जिसके लिए तुम्हें मुझे बड़ा ज्यादा प्राइस पे करना पड़ेगा। मैं तुम्हें ऐसे बता देता हूँ इसे। जो बात है माउंट ट्रूइन है ईस्टर्न डोमेन में, जो बहुत ज्यादा डेंजरस प्लेस है। मैं तुम्हें ऐसे सजेस्ट नहीं करूंगा वहां पे खुद ब खुद जाना, पर तुम्हें वहां पे मिल जाएगी thunder Bamboo. लूजंग बोलता शुक्रिया आपकी इस इन्फॉर्मेशन के लिए, पर मुझे खुद ब खुद ही फाइंड करना पड़ेगा, मैं अपना ध्यान रखूंगा। चलो मैं अब चलता हूँ यहाँ से, गुड बाय। मोलीजोंग उसे जाते हुए देख रहा होता है। मोलीजोंग सोच रहा होता है कि क्लाउड टेम्पल के पीपल्स क्या सोच रहे हैं, ये कैसे इस रूइन जीनियस को ऐसे छोड़ सकते हैं और अकेले एडवेंचर करने दे सकते हैं। तो फिर हमें जूमू टाउन का सीन दिखाया जाता है वेस्टर्न डोमेन में। लूजंग वहां पे पहुंच गया होता है और वो हंसता है और बोलता है कि चलो मैं शुक्र है यहाँ पे पहुंच तो गया हूँ। फिर लूजंग एक रेस्टोरेंट में जाता है और वो सोच रहा होता है कि यहाँ पे कुछ अजीब है। लूजंग यहाँ वहाँ देख रहा होता है तो वहाँ पे वो मैनेजर की साइड देख रहा होता है। वो और वेटर की साइड देख रहा होता है। वो सोच रहा होता है कि मैनेजर और वेटर क्यों मेरी तरफ ऐसे देख रहे हैं कि ये कुछ प्लान कर रहे हैं कुछ गलत। तो वेटर वहां पे आता है और बोलता है हेलो सर, ये यहाँ की स्पेशल डिशेज हैं आज के लिए, क्या तुम इन्हें ट्राई करना चाहते हो? लूजंग बोलता है चलो ठीक है, इन सभी डिशेज की एक एक डिश मेरे लिए ले आओ। तो वेटर बोलता है ठीक है, मैं जल्दी वापस आऊंगा। फिर वो जैसे मुड़ता है वो हंस रहा होता है। लूजंग उसकी तरफ देख रहा होता है बड़ी हैरानी से। वो सभी लूजंग की तरफ बड़ा खतरनाक तरीके से देख रहे होते हैं। लूजंग सोच रहा होता है कि ये सब क्या करना चाहते हैं, चलो कुछ नहीं होता, मैं पहले खाना खा लेता हूँ। लूजंग खा रहा होता है और बोलते हैं तो बड़ा ज्यादा डिलीशियस है। लूजंग के सामने बड़ा खाना होता है, वो खाए जा रहा होता है। तो जो रेस्टोरेंट के मेंबर्स होते हैं वो बड़े ज्यादा हैरान हो जाते हैं। लूजंग बोलते हैं कि तुम इतने ज्यादा कंफ्यूज क्यों लग रहे हो? तो बोलते हैं कि कुछ नहीं, वेल मुझे लग रहा है इन्होंने कुछ डाला हुआ है खाने में। लूजंग बोलते हैं कि क्या तुम सोच रहे हो कि ये खाना पॉइजन है पर मेरे को क्यों नहीं असर कर रहा? तो इसका सुन के जो वेटर्स होते हैं सारे उस रेस्टोरेंट के वो हैरान हो जाते हैं। जो मैनेजर होते हैं रेस्टोरेंट को वो ऑर्डर देता है कि इसे पकड़ो जाके। तो सभी जो वेटर्स होते हैं वो अपने वेपन्स को निकाल लेते हैं और लूजंग को बांध देते हैं। लूजंग बोलता है कि मैं अभी नहीं छुड़ाना चाहता खुद को, चलो देखता हूँ मैं क्या करना चाहते हैं। वो मैनेजर हंसता है और बोलता है कि ये बड़ा ज्यादा सरप्राइज था कि पॉइजन तुम्हारे ऊपर असर नहीं किया, तुम्हें पता था फूड पॉइजन था पर तुमने फिर भी कुछ नहीं किया और तुम ऐसे पकड़े गए। ये जो रोप है मैंने जिससे तुम्हें बांधा है बड़ा स्पेशल है, ये किसी की भी जेन्युइन एनर्जी को रोक सकता है। लूजंग बोलता है अच्छा ठीक है। तो मैनेजर बोलता है कि तुमने बड़ा ज्यादा अच्छा काम किया, हमने एक और पिग को पकड़ लिया आज, तुम जाओ इसे और लेके जाओ नीचे। लूजंग सोच रहा था पिग ये क्या कर रहे हैं, इनका बिजनेस क्या है। मैनेजर बोल रहा था कि तुम्हें पता है अब तुम नर्क में जाने वाले हो, ये तुम्हारा कैसा लुक है मुंह के ऊपर, तुम्हारी शक्ल देख के मुझे गुस्सा आ रहा है। फिर लूजंग यहाँ वहाँ देख रहा होता है लेफ्ट और राइट में। मैनेजर ऑर्डर करता है कि ले जाओ इसे नीचे। फिर वहाँ पे बड़े ज्यादा लोग लूजंग की तरफ बांधे होते हैं और वो वहाँ पे ऐसे रखे होते हैं। लूजंग भी वहाँ पे पहुंच जाता है। लूजंग बोल रहा होता है कि तुमने मुझे नहीं बताया कि क्या चल रहा है यहाँ पे। तो बाकी होते हैं इंसान वो बोल रहे होते हैं कि एक और पिग आ गए यहाँ पे। लूजंग पीछे देखता है और बोलता है तुम भी मेरे को पिग बोल रहे हो, मैनेजर ने भी मेरे को ऐसा बोला था, इनके इंटेंशंस क्या है ऐसा करने के लिए, ये क्या चाहते हैं। तो वो जो इंसान होता है वो हंसता है और बोलता है कि एक और बच्चा इनके ट्रैप में फंस गया है, तुम कौन से सेक्ट से बिलोंग करते हो। लूजंग बोलता है क्लाउड टेम्पल। तो सभी जो होते हैं इंसान वहाँ पे वो हंसने लग पड़ते हैं और बोलते हैं कि तुम जैसा आम आदमी एक स्काई रेलम का जो बच्चा है वो क्लाउड टेम्पल का होगा, क्या बकवास कर रहे तुम। लूजंग बोलते विश्वास करो या ना करो इससे मेरे को क्या है, तुमने मुझे अभी ये बताया नहीं कि हम ये पिग क्यों बोल रहे हैं। तो जो बाकी इंसान होते हैं वो चुप हो जाते हैं और जो पहले वाला इंसान होता है वो बोल रहा होता है कि हम पिग हैं इसीलिए हमें ये पिग बोल रहे हैं, हम ऐसे पिग हैं जिनको ये मॉन्स्टर्स को खिलाने के लिए यूज करेंगे, अब तुम्हें पता लग गया था तुम चुप रहो। ऐसे सुन के जो बाकी इंसान होते हैं वो भी थोड़े से डिप्रेस हो जाते हैं। लूजंग बोलते हैं कि मुझे प्लीज समझाओ तो सही एग्जैक्टली क्या मतलब है इस चीज का, मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ और तुम्हें सेव कर सकता हूँ। तो वो बोलता है कि तुम हमें सेव कर सकते हो, तुम तो अभी सिर्फ फोर्थ लेयर ऑफ स्काई रेलम में हो, तुम्हारा रेलम तो मेरे से भी छोटा है और नीचे है, मैं तो सेवन्थ लेयर में हूँ, तुम हमें कैसे सेव कर सकते हो, तुम तो खुद को सेव नहीं कर सकते तो तुम हमें क्या सेव कर सकते हो। फिर वो हंसता है। तो एक डिस्पल बोलता है कि जो इन है ये इसीलिए सेट किया गया है ताकि ये स्काई रेलम के पीपल को कैच कर सके, यही इनका पर्पज है। जो ये रोप्स है इनमें गोल्ड थ्रेड्स मिक्स की गई हैं और जिसके स्ट्रक्चर की वजह से जेन्युइन एनर्जी सप्रेस होती है, तो हम यहाँ से भाग भी नहीं सकते हैं। तो लूजंग बोलता है कि ये बेकार सी रस्सी, इसको तुम बोल रहे हो पावरफुल। फिर लूजंग उसे आसानी से तोड़ देता है। तो जो बाकी होते हैं इंसान वो हैरान हो जाते हैं और बोलते हैं इनक्रेडिबल, ये कैसे कर सकता है। तो एक जो मेंबर होता है वो बोल रहा होता है कि इसने तो जेन्युइन एनर्जी को यूज नहीं किया अपनी रस्सी को तोड़ने के लिए। तो दूसरा सोच रहा होता है कि इस बच्चे के पास तो बड़ा ज्यादा स्ट्रेंथ है। तो जो बाकी होते हैं इंसान वो बोल रहे होते हैं कि हमें भी छुड़ाओ बच्चे। लूजंग बोलते हैं ठीक है शांत हो जाओ, पहले मुझे सारी एग्जैक्ट सिचुएशन बताओ तो मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा। तो एक इंसान बोलता है कि ऐसा बोला जाता है कि पर्पल thunder बैम्बू जो होगी वो माउंटेन ट्रू इन में अपीयर होगी, तुम्हें पता था कि इसके बारे में? तो लूजंग बोलता हाँ। लूजंग सोच रहे होते बड़ा अच्छा कोइंसिडेंस है, चलो जिसके लिए मैं यहाँ पे आया हूँ वही ये कर रहे हैं और शायद मुझे मिल भी जाए मौका इसे पाने का। तो वो इंसान कंटिन्यू करता है कि माउंट ट्रू इन जो है वो बड़ा ज्यादा डेंजरस प्लेस है और वहाँ पे बड़े ज्यादा मॉन्स्टर पाए जाते हैं, तो इसलिए जो मार्शल आर्टिस्ट है यहाँ के लोकल वो हम जैसे लोगों को कैच करते हैं और अगर उन्हें मॉन्स्टर मिले रास्ते में तो उन्हें खिला दे वो। फिर हमें बताया जाता है कि पर्पल thunder बैम्बू जो होता है वो बड़ा ज्यादा यूनिक होता है और उसको सालों लग जाते हैं ऐसे ही नीचे धरती में, और उसके बाद भी वो फिर उगेंगे तो सिर्फ कुछ ही इंचेस उगेंगे अंडरग्राउंड पर। फिर अगर वो उगना स्टार्ट करेंगे ग्राउंड के ऊपर तो वो ग्राउंड को पहले फाड़ेंगे, फिर वो बड़े ज्यादा मीटर इंक्रीज हो जाएंगे अपनी हाइट में कुछ ही वीक्स में। सो गाइस चैप्टर नंबर 76 इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, नहीं भी आई फिर भी लाइक कर दो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, कमेंट करके बताओ अगर आपको ये वीडियो कैसी लगी है, सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय बाय।